नमस्कार दोस्तों, मैं Dr Kuldeep Jangid एक बार फिर से आपका अपने YouTube channel doctor Kuldeep Jangid homeopathy में हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम बात करेंगे oral lichen planus के बारे में कि अगर आपके मुंह के अंदर अगर आपको लाइकन प्लेनस डेवलप हो गया तो आप उसको कैसे पहचानेंगे और आखिर oral lichen planus होता क्या है, इसके क्या कारण होते हैं, किस वजह से ये डिजीज़ डेवलप होती है और आप इसमें ऐसी कौन सी होम्योपैथी मेडिसिन है जो कि अगर आप लेते हैं तो अपनी जो इस बीमारी उस बीमारी को आप पूरी तरीके से आप ठीक कर सकते हैं। इन्हीं सब बातों के बारे में हम आज डिस्कस करेंगे। दोस्तों, लाइकन प्लेनस के बारे में एक मैंने एक पहले भी एक वीडियो बनाया है जिसमें मैंने आपको जानकारी दी थी कि आपका अगर स्किन के ऊपर अगर आपको लाइकन प्लेनस डेवलप हो जाता है आप उसको कैसे पहचानते हैं, उसके क्या कारण होते हैं, उसके क्या होम्योपैथी मेडिसिन है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे बेसिकली oral lichen planus, यानी अगर आपके मुंह के अंदर लाइकन प्लेनस होता है तो उसको आप कैसे पहचानेंगे और उसका क्या होम्योपैथी में ट्रीटमेंट है। दोस्तों, लाइकन प्लेनस एक जस्ट मैं छोटा सा इंट्रोडक्शन देना चाहूँगा। सबसे पहले तो लाइकन प्लेनस जो डिजीज़ है वह एक ऑटो इम्यून डिजीज़ है, यानी जब आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता आपकी जब आ, खुद की बॉडी की जब दुश्मन हो जाती है और वो एक तरह से ये समझिए कि आपकी जो बॉडी की हेल्दी सेल्स है उनको जब डैमेज करना शुरू कर देती है, अगर वो स्किन की डैमेज करती है तो वो आपकी स्किन का लाइकन प्लेनस डेवलप हो जाता है। अगर वो आपके म्यूकस मेम्ब्रेन यानी अगर मुंह के अंदर अगर वो डेवलप हो रहा है तो वो oral lichen planus डेवलप हो जाता है। दोस्तों, इसके अलावा लाइकन प्लेनस जो होता है वो आपके नाखून में भी हो सकता है, आपके स्कैल्प में भी हो सकता है। उस कंडीशन में आपके अगर स्कैल्प में डेवलप होता है तो आपके स्कैल्प के अंदर एक पैचेस में बाल चले जाते हैं, वहाँ पर आपको रैशेज बन जाते हैं और वहाँ पर आपको थोड़ा सा इचिंग होना शुरू हो जाता है। दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि अगर आखिर oral lichen planus होता है उसको आप कैसे पहचानेंगे, उसके क्या सिम्टम होते हैं, उसकी आप उसको देखने से आपको पता लगेगा कि आपको कहीं oral lichen planus तो डेवलप नहीं हो रहा है। दोस्तों, oral lichen planus को पहचानना बड़ा ही आसान होता है। दोस्तों, इसके अंदर क्या होता है कि आपको जब कभी भी oral lichen planus अगर डेवलप हो जाता है तो ओरली आपको मुंह के अंदर आपको जो आपको चाहे वो गालों के अंदर हो सकता है, आपकी ज़ुबान के ऊपर या ज़ुबान के नीचे या ज़ुबान के साइड में हो सकता है, आपके आपके ऊपर पैलेट में यानी आपके तालू पे हो सकता है। इसके अलावा आपके जो गम्स यानी आपके जो मसूड़े हैं मसूड़ों में हो सकता है। या यहाँ पे पर्टिकुलर जो जो मैंने आपको जो साइड्स बताई आपके मुंह में, उस वहाँ पर क्या होगा कि आपको रेडिश आपको पैचेस बन जाएंगे या रेडिश आप समझे कि आपको रैशेज बन जाएंगे। उसके अलावा वहाँ पर आपको वाइटिश आपको लाइनें दिख सकती है, आपको ऐसा लगेगा कि वाइट वाइट आपको जालीनुमा स्ट्रक्चर दिखना शुरू हो जाते हैं। इसके अलावा वाइट पैचेस भी हो सकते हैं। और यह जो पैचेस और होते हैं इसके बाद में अगर आपको कभी कभी आप दे भी ये भी देखने को मिल सकता है कि आपको मुंह में छाले जैसे आपको स्ट्रक्चर भी डेवलप हो जाते हैं, यानी ओरल अल्सर भी डेवलप हो जाते हैं। दोस्तों, यह सब अगर आपको सिम्टम देखने को मिलता है और इसके साथ साथ आपको मुंह में आपको जलन रहता है, आपको दर्द रहता है, तो यह सारे जो सिम्टम है वो इंडिकेट करते हैं कि आपको oral lichen planus है। दोस्तों, कई पेशेंट हैं जो कि आके हमें बोलते हैं कि जब कभी वो थोड़ा सा तीखा खाना खाते हैं और रूटीन में भी वो थोड़ा बहुत खाना खाते हैं तो उनके मुंह में उनको थोड़ा सा तीखा तीखा सा लगता है, उनके मुंह में जलन करता है वो। और उसके साथ साथ उनको अगर जब एग्जामिन करते हैं और एग्जामिन में पाते हैं कि उनके मुंह में इस तरह के, जैसे मैंने आपको बताया, वाइट जालेनुमा आपको उनको कुछ स्ट्रक्चर दिखते हैं, वाइट पैचेस दिखते हैं, कभी कभी उनको रेडिश स्ट्रक्चर भी दिख सकता है, यह मुंह में कहीं पर भी हो सकता है।
यह सारे सिम्टम अगर देखने को मिलते हैं, उसके साथ साथ जलन और होती है, दर्द होता है, डिस्कम्फर्ट होता है, उनको कई दफ़ा पेशेंट को बोलने में भी दिक्कत आना शुरू हो जाती है। यह सारे सिम्टम इंडिकेट करते हैं कि आपको oral lichen planus हो सकता है। दोस्तों, यह कुछ सिम्टम होते हैं जो कि आपको oral lichen planus है, अगर आपको डेवलप हो रहा है तो आपको देखने को मिलेंगे। इसकी सहायता से आप पहचान सकते हैं कि कहीं आपको लाइकन प्लेनस तो नहीं हो रहा है मुंह में। आपको अपने जो ईएनटी या आपके जो डेंटिस्ट है, आप एक बार उनसे भी संपर्क कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों इसमें लापरवाही नहीं करनी होती है। आप इसमें जैसे ही आपको लगता है कि ये सिम्टम मिल रहे हैं, आप अपने ईएनटी या आप डेंटिस्ट से मिलें, वो इसकी कुछ जांच जो होती है वो करवा के देखेंगे, उनको जो उनके हिसाब से जो उनको ठीक लगता है वो इसमें कुछ जांचें हैं, इन्वेस्टिगेशन वो करवा के देखते हैं। हो सकता है वो इसकी बायोप्सी भी करवा के देखें, क्योंकि दोस्तों इसको नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए क्योंकि इसमें कुछ चांसेस होते हैं कि आगे जाकर इसमें ये कैंसर में डेवलप हो सकता है। दोस्तों ये जो भी ऑटोइम्यून डिजीज़ होती है, इन इन सभी ऑटोइम्यून डिजीज़ को ट्रीट करना काफ़ी कठिन होता है। इसलिए मैं आपको यही सजेशन दूंगा, अपने जो एलोपैथी ट्रीटमेंट है आप उसको लेते रहें, अपने डॉक्टर को रेगुलर फॉलोअप करें, रेगुलर चेकअप करवाते रहें, बीच बीच में जाके जैसे जैसे आपके डॉक्टर बोलते हैं एलोपैथी में। उसके साथ साथ आप कुछ होम्योपैथी मेडिसिन है जो अगर आप लेते हैं तो आपको इसके बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। आप अपनी जो मुंह में जलन है, जो आपको दर्द रहता है खाना खाने खाते समय, या आपके जो पैचेज है उनको पैचेज को जो आपको दर्द और जलन है उसको कंट्रोल करने में आपको काफ़ी हद तक मददगार साबित होती है आपकी ये होम्योपैथी मेडिसिन। चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि अगर आपको लाइकन प्लेनस जैसे सिम्टम मिल रहे हैं तो ऐसे कौन से कारण है, ऐसी कौन सी वजह है जिसकी वजह से आपके मुंह में ये लाइकन प्लेनस जो है वो डेवलप हुआ है। दोस्तों, जैसा मैंने आपको बताया कि oral lichen planus या लाइकन प्लेनस ये एक ऑटो इम्यून डिजीज़ है, यानी ऐसा माना जाता है कि आपकी जो बॉडी की इम्यूनिटी है वही आपकी जो बॉडी की स्वस्थ जो सेल्स होती है, हेल्दी सेल्स होती है, उसको डैमेज करना शुरू कर देती है। जब ये मुंह में करना शुरू कर देती है तो oral lichen planus हो जाता है, और जब आपकी त्वचा पे या स्किन पे करती है तो आपकी स्किन का लाइकन प्लेनस डेवलप हो जाता है। आपके मुंह में अगर कोई आपको इन्फेक्शन हुआ है, कोई आपको उस इन्फेक्शन की वजह से ऐसा हो सकता है। ऐसा माना जाता है कि ये डिजीज़ जो है वो फैमिली में रन कर सकती है, यानी आपके परिवार में तो आपको भी चांसेस हैं इस डिजीज़ को डेवलप होने के। इसके साथ साथ दोस्तों ऐसा भी देखा जाता है कि यदि आपके दांतों का आकार सही नहीं और पर्टिकुलर कुछ कुछ जगह पे या किसी जगह पे किसी पॉइंट पे आपके वो दांतों की वजह से आपके गालों पे या आपके ज़ुबान पे अगर कहीं इरिटेशन हो रहा है, वहाँ पे अगर फ्रिक्शन होता है अगेन एंड अगेन, तो उसकी वजह से भी यह डिजीज़ जो है पर्टिकुलर जगह पे डेवलप हो सकती है। यह भी इसका कारण माना जाता है। इसके अलावा इंजरी अगर मुंह में हो जाती है तो उसके कारण भी यह डिजीज़ जो है वो डेवलप हो सकती है। दोस्तों, अगर आपका डेंचर सही नहीं है, यानी अगर आपने बत्तीसी बनवाई है और बत्तीसी का जो है वो कहीं ना कहीं आपको गालों पे या आपको ज़ुबान पे कहीं वो इरिटेट कर रही है वहाँ पे, तो उसकी वजह से भी आपको ये डिजीज़ डेवलप हो सकती है। या इसके दोस्तों कुछ बेसिक कॉज होते हैं जिसकी वजह से ये डिजीज़ डेवलप होती है। दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि अगर आपको लाइकन प्लेनस है या उससे जो सिम्टम मिल रहे हैं तो आपको क्या करना चाहिए।
दोस्तों, अगर आपको लाइकन प्लेनस डेवलप हो गया है और आपको ये सिम्टम देखने को मिल रहे हैं तो सबसे पहले आपको अगर आप स्मोकिंग करते हैं तो आप उसको बंद कर दें तुरंत। अगर आप तंबाकू या बीड़ी या सिगरेट अगर आप लेते हैं तो आप उसको भी बंद कर दें। इस तरह के अगर आप कोई भी व्यसन वाले पदार्थ काम में लेते हैं, अल्कोहल वगैरह या जो भी मैंने आपको अभी बताया, तंबाकू, बीड़ी, सिगरेट, जर्दा, इन सब चीज़ों को आपको बंद कर देना होता है। ये आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगा। इसके साथ साथ दोस्तों, अगर आप खाने में बहुत ज़्यादा नम स्पाइसी लेते हैं, आप बहुत ज़्यादा मिर्च मसाला अगर आप काम में लेते हैं तो आप उसको भी थोड़ा सा आप अवॉइड करें तो अच्छा रहेगा। सादा खाना खाएँ, कम मिर्च मसाले का खाना खाएँ। इसके अलावा पानी अच्छी मात्रा में पिएँ और अगर आपको किसी भी तरह का दूसरा इरिटेशन होता है तो तुरंत अपने डॉक्टर से ज़रूर संपर्क करें। अगर आप कोई भी पैक्ड फूड लेते हैं, आप पैक्ड फूड को भी आप अवॉइड करें तो आपके लिए बेहतर रहेगा। दोस्तों, इसमें आप ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स लेते हैं, फल फ्रूट लेते हैं तो वो आपके लिए फ़ायदेमंद होते हैं। तो ये इसमें कुछ आपको ध्यान देने वाली बातें हैं जो कि अगर आप करते हैं तो आपके लिए इसमें काफ़ी फ़ायदा मिलता है आपको। इसके साथ साथ दोस्तों, अब हम बात करते हैं कुछ होम्योपैथी मेडिसिन की कि अगर इसमें आप कौन सी ऐसी होम्योपैथी मेडिसिन हैं जिसको कि लेने से आपको इसमें बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। तो दोस्तों, इसमें जो सबसे पहली और जो सबसे मुख्य मेडिसिन है वो है जिसमें कि आपको आपको ट्रीटमेंट स्टार्ट करना है, वो होती है Thuja 200। दोस्तों, Thuja 200 इसमें बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं और Thuja 200 इसमें आपको वीक में केवल एक बार लेना होता है, यानी तीन बूंद डायरेक्ट जी पर आपको कोई भी एक वीक का एक दिन फिक्स कर लें। मान लीजिए आप संडे को लेना चाहते हैं तो संडे संडे आप लें, संडे को मॉर्निंग में तीन बूंद डायरेक्ट जी पर आप डाल दें अपनी। उसके बाद में आप इसको नेक्स्ट आपको आफ्टर सेवन डेज यानी वापस आपको नेक्स्ट संडे को ही आपको लेना होता है। दोस्तों, हो सकता है आपको आपके मुंह में, क्योंकि आपको लाइकन प्लेनस डेवलप हो गया तो आपको हो सकता है जब दवाई लेंगे तो आपको जलन करेगा, तो आप इसको आप पाँच एम एल पानी में भी डालकर आप ले सकते हैं या आप ग्लोब्यूल्स में भी डालकर आप ले सकते हैं, उससे आपको जलन नहीं होगी। दोस्तों, इसी तरह से जो नेक्स्ट मेडिसिन है वो है जिसके कि बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं, वो है Merc sol 30। Merc sol 30 को भी लेने का तरीका होता है तीन तीन बूंद डायरेक्ट जीभ पर दिन में तीन बार। Merc sol 30 के भी इसमें बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। नेक्स्ट जो मेडिसिन है दोस्तों वो है Borax 30। Borax 30 को भी लेने का तरीका होता है तीन तीन बूंद डायरेक्ट जीभ पर दिन में तीन बार, सुबह, दोपहर और शाम। इसके साथ साथ दोस्तों एक और जो मेडिसिन है जिसका कि नाम है nitric acid 30। Nitric acid 30 को भी लेने का तरीका होता है तीन तीन बूंद डायरेक्ट जीभ पर दिन में तीन बार। दोस्तों, यह इसकी कुछ मुख्य मुख्य होम्योपैथी मेडिसिन है जिसके कि लेने से आपको इसके बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं, आपको oral lichen planus को ट्रीट करने में बहुत सुविधा मिलती है। साथ ही एक और मेडिसिन जो मैं बताऊंगा वो भी अगर आप लेते हैं तो उसमें भी आपको काफ़ी राहत मिलती है, वो है Lachesis 30। Lachesis 30 को लेने का तरीका होता है तीन तीन बूंद डायरेक्ट जुबान पर आपकी डायरेक्ट टंग पर सुबह और शाम दिन में केवल दो बार। दोस्तों, यह इसकी कुछ मुख्य मुख्य होम्योपैथी मेडिसिन है जिसके कि लाइकन प्लेनस जो कि अगर आपके मुंह में डेवलप हो जाता है यानी oral lichen planus डेवलप हो गया तो उसमें बहुत अच्छे रिजल्ट्स देखे गए। लेकिन दोस्तों, जैसा कि मैं आपको हमेशा बताता हूँ, यह आपके नॉलेज पर्पज़ के लिए होता है, सेल्फ मेडिकेशन के लिए नहीं है। इसलिए आप कोई भी होम्योपैथी मेडिसिन लें हमेशा अपने चिकित्सक की सलाह अनुसार लें तो आपके लिए बेहतर रहता है, क्योंकि इसके अलावा और भी बहुत सारी मेडिसिन होती है जो कि as per symptom as per indication देने से आपको उसके और अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं।
आप अपनी बीमारी को अच्छी तरह से आप उसको ट्रीट कर सकते हैं। इसलिए आप कोई भी मेडिसिन लें, हमेशा डॉक्टर की सलाह अनुसार लें, सेल्फ मेडिकेशन बिल्कुल ना करें। दोस्तों, यह एक छोटी सी जानकारी है oral lichen planus के बारे में जो आज मैंने आपके साथ में शेयर की है। मैं उम्मीद करता हूँ मैंने आज आपके साथ में जो भी जानकारी शेयर की आपको ये पसंद आई और आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगी। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और bell icon जरूर दबाएं ताकि मैं जैसे ही कोई नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूं आपके पास उसका नोटिफिकेशन आ सके। Thank you.